Raghav के लापता होने के पीछे mishri और Vaani ने लगाया एक दूसरे पर इल्ज़ाम। Vaani ने दी mishri को बड़ी धमकी। Colors TV के शो mishri के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि Raghav के लापता होने पर mishri को हो चुका है Vaani पर शक। और यहाँ पर जब mishri Vaani से ये सवाल करती है कि कहीं Raghav के लापता होने के पीछे Vaani का तो हाथ नहीं, तो यहाँ पर Vaani भड़क उठती है mishri के ऊपर, जहाँ पर mishri से Vaani का ये कहना है कि ये सारी साजिश Vaani की नहीं बल्कि mishri की है, क्योंकि mishri Raghav को गायब करके Raghav के घर में वापस आ चुकी है ताकि सबको सिंपैथी देनी पड़े mishri को, और ऐसे में mishri और Raghav दोबारा से इस घर में अपनी जगह बना ले और Vaani को घर से बाहर निकाल दे। और यहाँ पर Vaani ये बोलती हुई नजर आ रही है कि अगर उसे किसी को गायब कराना ही होता तो वो mishri को गायब कराती ताकि Raghav Vaani के पास लौट आए, जिसके चलते Raghav के गायब होने के पीछे नहीं है Vaani का हाथ। और यहाँ पर Vaani ने लगा दिया है mishri पर इल्ज़ाम, जहाँ पर mishri को बुरी तरीके से Vaani धमकाती हुई भी नजर आ रही है। और यहाँ पर Vaani का ये कहना है कि अगर Raghav Vaani का नहीं हो सका तो Vaani Raghav को किसी और का नहीं होने देगी और mishri का तो बिल्कुल भी नहीं। वेल, क्या है आपका कहना, आप हमें ज़रूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।